Hello guys, what's up. So आज हम मैग्नेटिज्म और मैटर का एक नया टॉपिक जिसका नाम है bar magnet as an equivalent solid. आज हम bar magnet as an equivalent solid topic discuss करेंगे। बड़ा ही सिंपल सा टॉपिक है, कंफ्यूजिंग है थोड़ा सा। क्या करना है इसमें ये समझ लो पहले तो। देखो, हमने ना अभी लास्ट दो लेक्चर्स में दो बातें सीखी थी कि एक Bar Magnet होता था जो, एक जो Bar Magnet था जिसका नॉर्थ पोल साउथ पोल था, उसकी पोल स्ट्रेंथ एम एम थी, तो उसकी एक्सिस पर मैग्नेटिक फील्ड निकाली थी, उसके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर भी मैग्नेटिक फील्ड निकाली थी। याद होगा तुम्हें, Bar Magnet के या मैग्नेटिक डायपोल के एक्सिस पर मैग्नेटिक फील्ड निकाली और मैग्नेटिक डायपोल के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर मैग्नेटिक फील्ड निकाली। जो Bar Magnet के ये क्या बोलते हैं एक्सिस पर मैग्नेटिक फील्ड आई थी वो ये थी। मान लो ये पॉइंट है यहाँ से, ये पॉइंट है यहाँ से डी डिस्टेंस दूर, ये थ, ये एल एल होता है टू एल, सही है। तो यहाँ पर एक्सिस पे, Bar Magnet की एक्सिस पे जो मैग्नेटिक फील्ड आई थी, एक्सिस पे, एक्स, एक्सियल पे जो मैग्नेटिक फील्ड आई थी वो आई थी mu naught M by four pi into D cube, यही थी ना, था सॉरी टू एम था गया। तो क्या थी, mu naught two M by four pi into D cube, where M is magnetic dipole, D is distance from the centre of the magnet, centre of the bar magnet to the point where magnetic field is to be calculated. जहां पर मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है वहां तक का डिस्टेंस। तो ये एक Bar Magnet की मैग्नेटिक फील्ड थी एक्सिस पे। अब हम क्या करेंगे, हम, हम ये प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं कि जो सोलेनॉइड होता है ना, सोलेनॉइड क्या होता है, एक आपने, अ, बेस लिया उसके ऊपर वायर से लपेट दिया ऐसे, तो वो बोलते हैं कि जो सोलेनॉइड होगा ना वो Bar Magnet और सोलेनॉइड एक ही जैसे होते हैं, या Bar Magnet solenoid की तरह काम करता है या सोलेनॉइड भी Bar Magnet की तरह काम करता है। इसको प्रूव करने के लिए ना हम एक सोलेनॉइड की मैग्नेटिक फील्ड निकाल लेंगे, उसकी एक्सिस पर मैग्नेटिक फील्ड यही आनी चाहिए। अगर सोलेनॉइड की एक्सिस पर भी मैग्नेटिक फील्ड यही आ जाए, इसका मतलब ये तो मैग्नेटिक, ये तो Bar Magnet की मैग्नेटिक फील्ड है ना, तो सोलेनॉइड भी Bar Magnet हो गया या Bar Magnet भी सोलेनॉइड हो गया। समझ रहे हो हम क्या प्रूव करेंगे, हम Bar Magnet को सोलेनॉइड प्रूव करेंगे या सोलेनॉइड की मैग्नेटिक फील्ड निकाल लेंगे, वो Bar Magnet वाली आएगी जो Bar Magnet की एक्सिस वाली थी, इसकी भी एक्सिस पे निकाल लेंगे, तो प्रूव हो जाएगा कि सोलेनॉइड भी Bar Magnet की तरह वर्क करता है या सेम मैग्नेटिक फील्ड देता है। समझे, समझे टॉपिक क्या है। तो हम क्या करने वाले हैं अभी, हम क्या करने वाले, हमने एक Bar Magnet लिया, हमने एक सॉरी, अ, बेस लिया, उसके ऊपर कॉइल्स लपेट रखे। मैं यहाँ कॉइल्स नहीं दिखा रहा तुम्हें, सिर्फ बेस दिख रहा है तुम्हें, उसके ऊपर कॉइल्स होंगे, बहुत सारे कॉइल्स होंगे। तो उन कॉइल्स का जो एन है, मतलब एन क्या है, number of coils Per unit length, N क्या है? Number of coils per unit length. हमने माना पर यूनिट लेंथ में एन नंबर ऑफ कॉइल्स है, मतलब एक यूनिट लेंथ में एन, टू यूनिट लेंथ में two N, three unit length में three N and so on. Clear है? हमने बोला कि ये जो, ये जो बार में, ये जो सोलेनॉइड है, इसका रेडियस है आर, इसका रेडियस है आर और ये इसकी लेंथ है टू एल। सेंटर से एल इधर, सेंटर से एल इधर, सोलेनॉइड है ये, इस, इसका सेंटर लिया, इससे एल इधर, एल इधर, मान लिया एल इधर, एल इधर। अब हमने क्या लिया, इसके सेंटर से, इसके सेंटर से डी डिस्टेंस एक पॉइंट लिया जहां पर मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है, जो कि यही आनी चाहिए, ये आई पी पॉइंट है, सॉरी, तो वो Bar Magnet जैसा ही होगा। तो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड निकालने के लिए हम क्या करेंगे, मैं क्या करता हूं, मैं क्या करता हूं, इस Bar Magnet के, इस, अ, सॉरी सोलेनॉइड के सेंटर से एक्स डिस्टेंस की दूरी पर, सेंटर से एक्स डिस्टेंस की दूरी पर मैंने एक डीएक्स स्ट्रिप काट ली। मैंने एक डीएक्स स्ट्रिप, जैसे ये रेड कलर देख रहे हो, ये रेड कलर, इससे एक्स डिस्टेंस, सेंटर से एक्स डिस्टेंस में मैंने ये एक छोटी सी पट्टी काट ली डीएक्स की। पूरा, पूरा सोलेनॉइड नहीं ले रहा मैं, छोटी सी डीएक्स थिकनेस ले रहा हूं, ऐसे डीएक्स थिकनेस ले ली, समझ रहे हो। तो मैं इसके कारण यहां पर मैग्नेटिक फील्ड बताऊंगा, फिर डीएक्स डीएक्स डीएक्स, एक डीएक्स के कारण यहां मैग्नेटिक फील्ड आ गई, फिर सारी डीएक्स को डीएक्स को जोड़ जोड़ कर जो सारी मैग्नेटिक फील्ड को जोड़ दूंगा तो total magnetic field P point पर निकाल लेंगे, समझ रहे हो ना। क्योंकि सारे के लिए निकालना मुश्किल है, क्या है, क्योंकि करंट है जो, जो करंट है इस सोलेनॉइड में वो आई जा रहा है, जो करंट है इस सोलेनॉइड में वो आई जा रहा है, समझ रहे हो। तो मैंने एक डीएक्स पट्टी निकाल ली, मैंने एक डीएक्स पट्टी निकाल ली डीएक्स की कारण। अब डीएक्स में तो देख एक, अ, यूनिट लेंथ में एन नंबर ऑफ टर्म्स थे, अब मुझे नहीं पता डीएक्स जो मैंने पट्टी ली मोटी पतली कितनी है, उसमें कितने टर्म्स आ सकते हैं, उसमें कितने टर्म्स आ सकते हैं। एक में अगर एन आते हैं, टू में अगर टू एन आते हैं, थ्री में अगर थ्री एन आते हैं, तो डीएक्स लेंथ में एन डीएक्स टर्म्स आएंगे, डीएक्स लेंथ में एन डीएक्स टर्म्स आएंगे, समझ रहे हो ना। इस लेंथ में, इसमें एक टर्न नहीं है डीएक्स में, डीएक्स वाले में मैंने मान लिया बहुत सारे टर्म्स आ सकते हैं, एक दो तीन चार, मुझे नहीं पता, मैं बोलता हूं एन डीएक्स टर्म्स आए, डीएक्स जो मैंने लेंथ इसमें एक काटी है, एज्यूम किया जो, क्लियर। अब, अब ये समझने की कोशिश करो, जो मैंने डीएक्स लेंथ कंज्यूम की तो इसमें करंट जा रहा होगा, कॉइल आई है, तो ये ऐसा नहीं बन गया जो हमने टॉपिक किया था कि ये कॉइल होता था, कॉइल के करंट कैरिंग कॉइल है, इसके कुछ डिस्टेंस पर यहां से सेंटर से इसका डिस्टेंस डी था, इसका आर था, याद है, याद है, याद है। Magnetic field on the axis of a current carrying circular coil, magnetic field on the axis of a current carrying circular coil. एक करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल की सेंट्रल एक्सिस पे जो कि डी डिस्टेंस दूर है वहां पर मैग्नेटिक फील्ड हमने निकाली थी, तुम्हें याद होगा, अगर भूल गए नहीं भूले तो इसकी मैग्नेटिक फील्ड आती थी, इसकी एक कॉइल है, ये तो एक कॉइल है, यहाँ पर एनडीएक्स कॉइल है, हम एक की निकालेंगे उसको एनडीएक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो उतनी मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगी। तो एक कॉइल की मैग्नेटिक फील्ड याद करो इसके कारण कि एक करंट जा रहा है, इसमें आई, इसका आर है, एक, एक वायर है, उसके सेंटर पे ले रहे हैं, समझ रहे हो ना, ये कॉइल है, इसके सेंटर से यहाँ पर पॉइंट है, ये एक कॉइल है, बस एक कॉइल, इससे यहाँ पर पॉइंट है, इसके बिल्कुल एक्सिस पे, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड निकालनी थी, तो यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड आती थी वो आती थी डी बी, छोटी सी मैग्नेटिक फील्ड कितनी आती थी, म्यू नॉट आई, और ये वाला डिस्टेंस इसका रेडियस होता था आर स्क्वायर अपॉन टू, ये वाला डिस्टेंस टू इंटू ये डिस्टेंस कितना है डी स्क्वायर प्लस ये डिस्टेंस कितना है R square raise to the power three by two. ये हम फॉर्मूला प्रूव कर चुके हैं, अगर किसी को नहीं पता तो डिस्क्रिप्शन में इसकी वीडियो का लिंक दे रखा है, उसको देख लें, समझ रहे हो। तो ये एक करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल के कारण एक पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड निकालते थे। तो ये हमने जो ये डीएक्स थिकनेस काटी है तो ये भी तो एक करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल बना, इसमें बहुत सारे कॉइल्स हैं, एक के कारण इतनी होगी तो बहुत सारे के कारण उसको उतने कॉइल से मल्टीप्लाई कर देंगे। समझ में आ रही है या नहीं आ रही? ठीक है, तो एक के कारण इतनी थी, हमारे पास तो एनडीएक्स कॉइल है, तो मैं डीएक्स लेंथ के कारण कितनी मैग्नेटिक फील्ड बनेगी, तो मैं क्या करता हूं डीएक्स लेंथ के कारण, ये तो एक कॉइल की लेंथ के कारण होगी ना, अगर इसमें एक कॉइल होता, अब डीएक्स में तो कॉइल है एनडीएक्स टर्न्स एनडीएक्स, तो मैं इसको एनडीएक्स से मल्टीप्लाई कर देता हूं। एक कॉइल ने, एक कॉइल ने इतनी मैग्नेटिक फील्ड बनाई, तो जितने कॉइल बढ़ते रहेंगे उतनी ऐड होती रहेगी, तो एनडीएक्स कॉइल ने इंटू एनडीएक्स इतनी मैग्नेटिक फील्ड बनाई। तो ये जो डीएक्स स्ट्रिप काटी मैंने, वो इस पॉइंट पर ये मैग्नेटिक फील्ड बना रहा है। समझ में आई बात? ये वाला कंसेप्ट यूज कर कर एनडीएक्स क्यों आया, क्योंकि ये तो एक कॉइल की होती थी, हमने तो एक करंट कैरिंग कॉइल पढ़ा था, हमने तो एक करंट कैरिंग कॉइल पढ़ा था, बट हमारे पास तो डीएक्स स्ट्रिप्स में एनडीएक्स कॉइल हुए, तो उसको एनडीएक्स से मल्टीप्लाई कर दिया। अब ये तो मैग्नेटिक फील्ड आई है छोटी सी, छोटी सी स्ट्रिप के कारण, मुझे पूरे ओवरऑल में निकालना है, तो मैं क्या करूंगा, दोनों साइडों को इंटीग्रेट कर दूंगा। दोनों साइडों को इंटीग्रेट करूंगा तो इधर आ जाएगा बी, यहां से कांस्टेंट देखो म्यू नॉट कांस्टेंट है, आई कांस्टेंट है, टू कांस्टेंट है, सही है, एन कांस्टेंट है, इसका रेडियस भी कांस्टेंट है, इसका रेडियस भी कांस्टेंट है, और डी स्क्वायर कांस्टेंट नहीं है, डी की वैल्यू बदलेगी। अब एक बात देखो, अब एक बात देखो, ये जो फॉर्मूला था पहले, अच्छा एक और बात भूल गया मैं, ये जो फॉर्मूला था ये तो सेंटर से था, इस कॉइल के सेंटर से इस पॉइंट पर, मतलब जो कॉइल था उससे डिस्टेंस था इस पॉइंट का। अब ये जो डी डिस्टेंस है, अब ये जो डी डिस्टेंस है ये कॉइल से थोड़ी है, करंट कैरिंग कॉइल तो ये रहा, पर ये तो सेंटर से है, तो हमें तो इस फॉर्मूला में जो डी रखना होता है वो कॉइल जो लिया था उससे रखना होता है। तो यहाँ पर ये जो डी होगा, ये जो डी होगा ये हो जाएगा डी माइनस एक्स। कॉइल से पॉइंट तक का जहां पर मैग्नेटिक फील्ड निकालनी वो डिस्टेंस तो ये रहा ना, यहां से लेकर ये, तो ये डी थोड़ी है, तो ये तो डी माइनस एक्स रखेंगे। तो मैं इसको क्या करूंगा, upon two, two into D minus X का स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर और इसके raise to the power three by two. इतनी बात समझ में आई या नहीं आई? अभी इसको एन डी एक्स रखो, चलो अभी इसको इंटीग्रेट नहीं करते। क्लियर है? इतनी बात दिमाग में घुसी है। क्या किया मैंने दोबारा बताऊं? नहीं, क्या करेंगे हम अब, क्या करेंगे अब देखो, ये जो डी लेंथ है, ये जो डी लेंथ है ये आर के रिस्पेक्ट में बहुत ज्यादा है, मतलब जो जिस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है वो ज्यादा दूर है, यानी कि D much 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 bigger than R है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ R tends to zero in front of D. R की जीरो, डी के सामने कोई औकात नहीं, आर को डी जीरो मान सकते हो। तो आर को अगर जीरो मानोगे यहाँ पर, अगर यहाँ पर आर को जीरो मानोगे तो आर तो खत्म हो जाएगा, तो आर हो जाएगा बिल्कुल ही बिल्कुल खत्म, ठीक है। तो आर हो गया यहाँ से खत्म, तो ये हो गया आर यहाँ से खत्म, जीरो का स्क्वायर जीरो, ये तो गया, ये तो गया। अब बचा एक्स, एक्स के बचाव देखो, जो एक्स है वो मैंने सेंटर से ही शुरू किया, मान लो, मान लो सेंटर से बहुत कम दूरी पर एक स्ट्रिप काटी है, तो एक्स भी अगर आर डी के सामने जीरो है तो एक्स तो आर से भी छोटा है, सेंटर से बहुत कम दूरी ली ना, छोटा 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 चलता रहेगा, तो एक्स भी जीरो हो जाएगा, एक्स भी तो जीरो हो जाएगा, एक्स तो आर से भी छोटा था तो ये भी जीरो हो गया। तो बचा क्या, डी का स्क्वायर, सिर्फ डी के स्क्वायर को इससे मल्टीप्लाई करो, इससे करोगे तो ये इससे कट जाएगा, टू से टू। तो मेरे पास जो आंसर आएगा वो आएगा mu naught I N R square N D X upon two D. करेंगे हम अब इसको इंटीग्रेट कर देंगे, इंटीग्रेट करेंगे कहां से कहां तक, देखो यहां से सेंटर से है तो मैं इंटीग्रेट करूंगा इस यहां से डी एक्स लेना शुरू करूंगा, डी एक्स तो यहां चलता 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 यहां तक जाएगा, तो ये इससे इधर है तो यहां से माइनस एल से लेकर प्लस एल तक, माइनस एल से लेकर प्लस एल तक मैं इसकी इंटीग्रेशन करूंगा, माइनस एल से लेकर प्लस एल तक मैं इसकी इंटीग्रेशन कर दूंगा। कैसे करेंगे अब देखते हैं, इसको लिखा रहने दे, इसको भी लिखा रहने दे, इसको लिखा, यही तो बनाना ना हमने, तो इसकी इंटीग्रेशन करेंगे। इसमें से कांस्टेंट निकाल लो कौन कौन है, इसमें सारे कांस्टेंट है, म्यू नॉट आई एन भी कांस्टेंट है, आर स्क्वायर भी कांस्टेंट है, सही है जी, mu naught I N, N पहले भी लिख रखा ना, दो दो एन लिख दी इसमें, कोई बात नहीं। N D x mu naught I N R square upon, upon, upon two भी कांस्टेंट है, अपॉन क्या है, टू भी कांस्टेंट है, और डी भी कांस्टेंट। डी तो सेंटर से डिस्टेंस है ना इसमें, आप बोलोगे सर डी कैसे कांस्टेंट, डी तो वेरी करेगा, डी तो सेंटर से डिस्टेंस है ना, वेरी तो डी माइनस एक्स करना था, वेरी तो डी, डी तो कांस्टेंट है ना, सेंटर से तो जिस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड निकालनी वो तो, वो तो डिस्टेंस नहीं चेंज हो रहा, वो तो वहीं रहेगा, तो डी भी कांस्टेंट है। तो अंदर क्या बचा है, अंदर बचा है <coughs> डी एक्स, डी एक्स की इंटीग्रेशन माइनस एल से प्लस एल। अब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, डी एक्स की इंटीग्रेशन यहीं सॉल्व कर देता हूँ, डी एक्स की इंटीग्रेशन हो जाएगी एल, डी एक्स की इंटीग्रेशन हो जाएगी एक्स, डी एक्स की इंटीग्रेशन हो जाएगी एक्स, एक्स को पहले पुट करोगे एल, फिर पुट करोगे माइनस एल, तो एक्स को एल पुट करोगे तो ये आ जाएगा, मैं यहाँ ये नहीं लिखता, ये इंटू पहले पुट करोगे एल, फिर माइनस में, फिर एक्स को पुट करोगे माइनस एल, तो एल प्लस एल कितना हो गया, टू एल, क्या हो गया, टू एल। तो मैं क्या करता हूँ, यहीं से शुरू करता हूँ, टू एल हो गया तो इसको सीधा टू एल से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, इसको सीधा टू एल से मल्टीप्लाई कर दिया। इतनी बात समझ में आई ना क्या हो रहा है, इसको टू एल से मल्टीप्लाई कर दिया। अब एक बात और देखो, अब ये टू एल से अगर मल्टीप्लाई हो गया तो एम क्या होता था, एम होता था I into area, I A M होता था। मैं एम क्या था, मैग्नेटिक डायपोल। एम क्या था बेटा, मैग्नेटिक डायपोल। इसको रब कर देते हैं, इसको रब कर देना, इसको रब कर देते हैं, इसको भी, इसको इधर लिखते हैं, चलो इसको भी रब कर देते हैं, देखो बाद में काम आएगा इसका। N I into A, I तो है मेरे पास आई इंटू एरिया, एरिया क्या होगा, एरिया होगा पाई आर स्क्वायर इस कॉइल का, इस कॉइल का एरिया पाई आर स्क्वायर होगा, इस कॉइल का एरिया कितना होगा, पाई आर स्क्वायर. ये तो हुआ एक कॉइल का एरिया, ये तो हुआ एक कॉइल का एरिया, हाँ, एक कॉइल का एरिया हो ना, एक कॉइल। पर मेरे पास टोटल कॉइल्स कितनी होंगी एल टू एल लेंथ में, मेरे पास टोटल कॉइल्स होंगी, देखो एक यूनिट लेंथ में थी कॉइल एन, तो टोटल लेंथ कितनी मेरे पास टू एल, तो टू एल लेंथ में कॉइल्स हुई N into two L, N into two L हुई ना। तो ये तो एरिया एक कॉइल का है, मुझे तो पूरे कॉइल्स का एरिया चाहिए, तो वो हो जाएगा N into two L, pi R square एक का है, एन इंटू टू एल पूरे का एरिया हो गया, एक कॉइल का ए, तो N into two L coils का area pi R square into N into L. आई इतनी बात समझ में आई पक्का? ये वाला आई नहीं, बात समझ में आई, बिल्कुल आई। अब हम क्या कर सकते हैं, देखो अब हम एक और चीज कर सकते हैं, इसमें से अगर तुम देखोगे कि ये रहा आई, ये रहा आर स्क्वायर, ये रहा एन और ये रहा टू एल। पाई नहीं है इसमें ना, इसमें पाई नहीं है, तो पाई को अगर मैं नीचे लिख दूं तो यहां पर पाई डाल, डाल सकता हूं। मतलब मैं क्या करता हूं, इस, इस वाले पूरे को multiply and divide by pi कर दो, इस वाली इक्वेशन को multiply and divide by, multiply and divide by pi, divide by pi. तो क्या बनेगा, ये बनेगा mu naught I N R square two L into pi upon two pi D का क्यूब, डी का क्यूब। अब देखो I pi R square N into two L, I pi R square N into two L, ये वाली चीज, ये सारी चीज एम नहीं बन जाएगी, ये सारी चीज क्या बन जाएगी, एम बन जाएगी। तो मैं इसको ले सकता हूं mu naught M upon two pi D cube. तो ये क्या आई, मैग्नेटिक फील्ड आई इस पॉइंट पर। हमने भी तो यही प्रूव करना, हमने ये लिख रखा था mu naught two M upon four pi D cube, two से फोर को काट दो ना, तो mu naught M by two pi D cube, यही तो प्रूव करना था। एक्सिस पे, Bar Magnet की एक्सिस पे भी यही मैग्नेटिक फील्ड आती थी, सोलेनॉइड की एक्सिस पे भी यही मैग्नेटिक फील्ड आई है। तो हुआ ना Bar Magnet और सोलेनॉइड एक जैसे। यही टॉपिक था हमारा कि bar magnet works as an equivalent solid, मतलब Bar Magnet भी सॉलिड के इक्विवेलेंट ही होता है, सॉलिड सोलेनॉइड जैसा ही Bar Magnet होता है, Bar Magnet जैसा ही सोलेनॉइड होता है। गंगाधर ही शक्तिमान है और शक्तिमान ही गंगाधर है। सेम बात कि एक ही चीज है कि दोनों एक दूसरे के बिल्कुल सेम है। जो मैग्नेटिक फील्ड Bar Magnet दिखाएगा एक, अ, स्पेसिफिक डिस्टेंस पे, उतनी ही मैग्नेटिक फील्ड सेम सोलेनॉइड होगा अगर सेम लेंथ का, तो वो भी उस उतने डिस्टेंस पर उतनी ही मैग्नेटिक फील्ड दिखाएगा। तो दोनों इक्विवेलेंट है। ये प्रूव करना था और ये प्रूव करने के लिए हमने दोनों की मैग्नेटिक फील्ड सेम डिस्टेंस में निकाली और वो आई इक्वल, तो हमारा काम हो गया है खत्म। तो फॉर्मूला को याद रखें, क्या किया, स्टेप्स को याद रखें। हम मिलते हैं अगले किसी टॉपिक में, तब तक पढ़ते रहिए, एंजॉय करिए। All the very best, bye bye.